DD Kisan, बदलते भारत की शान। DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, मैं राधिका चौधरी आप सबका स्वागत कर रही हूँ हिमाचल के कुल्लू से और आज यहीं से छोयल गांव चलेंगे, बात करेंगे जलवायु परिवर्तन की। मौसम जब बदलता है, यहाँ की जलवायु जब बदलती है, क्लाइमेट्स में जब परिवर्तन आता है, तो हमारा किसान किस तरह से यहाँ पर खेती में परिवर्तन कर रहा है, क्योंकि पुरानी खेती जो है वो धीरे धीरे समाप्त होती जा रही है क्योंकि जलवायु में परिवर्तन होता जा रहा है। ऐसे में नई कौन सी क्रॉप है जो हमारे अन्नदाताओं के बीच पहुँच रही है और इसमें विज्ञान की कितनी आहुति दी गई है, उस पर भी बात करेंगे। चलिए आज की चौपाल चर्चा इसी गाँव से आप तक पहुंचाते हैं। छोयल वासियों का, कुल्लू वासियों का बहुत स्वागत, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और ये तालियों की गड़गड़ाहट जो है आप देखिए हिमाचल प्रदेश से आ रही है, डिस्ट्रिक्ट कुल्लू से आ रही है। और ये हमारी जो महिलाएं बैठी हुई है ये कहती है कि आज आत्मनिर्भर भारत की ये खूबसूरत तस्वीर हिंदुस्तान में जिस तरह से कंधे से कंधा मिलाकर काम कर रही है, इसका सीधा सीधा मतलब होता है कि अब हमारी खेतीबाड़ी विज्ञान से जुड़ रही है। इसीलिए कहते हैं कि अब स्मार्ट खेती हमारे अन्नदाता पहाड़ों पर रहने वाले करते हैं। हमारे साथ देखिए कृषि विज्ञान केंद्र से तमाम अधिकारी बैठे हुए हैं, किसान महिलाएं, किसान भाई बैठे हुए हैं। सबसे पहले मैं शुरुआत जो है जी आप खड़े हो जाइए।
नमस्कार नमस्कार जी।
नमस्कार, कैसी हैं आप?
बढ़िया जी, बढ़िया चलिए,
और खेती बाड़ी? अच्छा, हम जलवायु परिवर्तन पर बात कर रहे हैं, तो कितना परिवर्तन हुआ है पहले के मुकाबले खेती बाड़ी में?
बहुत ज़्यादा।
बहुत ज्यादा में क्या क्या आता है?
क्या क्या फ़सलों के नाम जैसे लहसुन हो गया, गेहूँ हो गया, प्याज हो गया, सब कुछ जैसे सब्ज़ी खाने लायक वो सारे बीज देते हैं।
हम्म हम्म पहले ये नहीं होता था?
पहले कहाँ लहसुन इतना हमारे यहाँ हिमाचल में नहीं होती थी इतनी खेती बाड़ी, अब बहुत ज़्यादा हो रही है।
कोई ये जानकारी कहाँ से मिली कि भाई लहसुन भी लगवाइए, टमाटर भी लगवाइए, सब्जियां भी लगवाइए?
ये कृषि विभाग वाले हमारे को बताते रहे, हम लगाते रहे, जैसे जैसे उन्होंने ट्रेनिंग देते रहे हम लगाते रहे।
हाँ, तो वो ट्रेनिंग से अब सफलता मिली खेतों में?
जी। हाँ जी, मिल गई।
बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी। आप खड़े होइए जी। नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैम, कला देवी।
कला देवी। तो क्या क्या जानकारी आप तक पहुंच जाती है कि अब ऐसा मौसम है तो आप ये लगाइए, इस वक्त आपको ये खेती करनी है?
हाँ जी, वो तो ये के वी के केंद्र बजौरा कृषि विज्ञान, और उसके बाद निकरा प्रोजेक्ट आया हमारे छोयल गांव में 2011 में।
कहाँ से जानकारी मिलती है? हम्म। हम्म।
तो जब से हम निकरा प्रोजेक्ट जुड़ गया हमारे साथ, हर खेती के बारे में हमारे को बहुत पता है कि हम किस हिसाब से सर्दी की खेती कैसे करनी, गर्मी की खेती कैसे करनी, और मतलब कि सब मालूम इनकी वजह से है। सबसे पहले तो मैं जो आप दिल्ली से आए आपका धन्यवाद करना चाहती है। उसके बाद जिनसे हम जुड़े इनका धन्यवाद करना चाहती है। उसके बाद जितने भी यहाँ है इनकी वजह से मैं यहाँ तक पहुँची।
तो आप मुझे ये बताइए क्या क्या यहाँ पर आपने नया लगवाया, पहले पिछले आठ दस सालों में कितना बदलाव?
नया तो मैं वैसा हो गया ना, जैसे पहले हम सब्जी नहीं लगाते थे, हम मक्का लगाते थे और ये गेहूँ लगाते थे। पहले खेती हम कोदरा लगाते थे, ये सरारा लगाते थे, चीनी लगाते थे, गंगड़ी लगाते थे, कावनी लगाते, आई मोटर की आय हमारी बढ़ती जा रही है।
ये बात सच है?
हाँ जी, उसमें हमारा जो बन रहा है वो भी बन रहा है, जो खा रहे हैं वो भी, मतलब कि हर चीज़ में हमारे को कोई परेशानी नहीं आ रही है।
नहीं, मुस्कुराकर तरक्की की बात कर रही हैं, जितनी आपने तरक्की की है तमाम महिलाएं जुड़ी हुई हैं उसमें,
तमाम जुड़ी हुई है। दो समूह में हमारा, मैं लिखा भी हमने, दो समूह है, तीस औरतें हैं, पंद्रह पंद्रह औरतें हैं, ये सारी जुड़ी है हमारी।
इस समूह से क्या क्या मदद मिली?
समूह में हमारा ऐसा होता कि ये जो चंद्रकांत मैम है, ये हमारे को जैसे पनीर बनाना सिखाती है और दूसरा ये चटनी बनानी सिखाते हैं, मतलब कि किचन गार्डन में बारे में बताते हैं। इससे हमारा थोड़ा इकट्ठे होकर ना हर चीज़ बनाते हैं, हर चीज़ फिर बेचने के लिए, कोई अपने लिए, हर चीज़ वो करते हैं।
क्या बात है, अधिकारी लोग आपको हॉर्टिकल्चर के बारे में बताते हैं, नर्सरी के बारे में बताते हैं। आपने कहा कि आ, खान पान पकवान की बात भी कर रही हैं। अच्छा, कभी भी आपने जो चीज़ें बनाई हैं मार्केट में पेश की है?
हाँ जी, देते हैं।
अच्छा, मार्केट में भी देते हो आप?
छोटी इतनी बड़ी चलाई, छोटी मोटी मार्केट में देते हैं।
तो आमदनी होती है?
अभी भी आपको थोड़ा टेस्ट कराते हैं, उसके बाद आमदनी भी होती है, ऐसी नहीं कि नहीं होती है।
चलिए बैठिए, बहुत सारी बातें हैं आपके पास, तो देखिए कितनी जानकारी हो गई हमारी माताओं को। जी नमस्कार।
नमस्कार जी, मेरा नाम द्रौपदी देवी है, मैं छोयल गांव की निवासी हूँ और एक गृहिणी भी हूँ। खेतों में भी काम करती हूँ, गाय भी पाली है।
अच्छा।
हाँ जी, अपना थोड़ा पूरा छोटा मोटा काम बुनाई का भी करती हूँ, सिलाई का भी करती हूँ, सब काम करती हूँ अपने घर के जो होते हैं।
अच्छा, खेतों में क्या लगाते हैं?
लहसुन लगाते हैं, टमाटर, गोभी, और आजकल मटर का हमारा सीज़न ख़त्म हो गया, मटर भी लगाए थे हमने, वो सीज़न ख़त्म हो गया हमारा।
अच्छा द्रौपदी जी, पहले कुछ समय की बात करूं तो मैंने ये सब चीज़ें यहाँ देखी नहीं, यहाँ पर पुरानी पद्धति पर खेती होती थी
पहले तो ये जैसे है बहना ने मेरी बताया कि जो अनाज होते थे वही होते थे, तो उनसे ऐसा होता हमारा खाने का निकल जाता था ना, पैसे का इनकम का सोर्स नहीं था उसमें।
और आज
अब जब सब्जियां लगानी शुरू हो गई तो अब इनकम का सोर्स हो गया है।
बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी। जी नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी। नथुराम जी।
अच्छा नथुराम जी, तो कितना बदलाव पिछले समय से लेके अब तक देख रहे हैं, तरक्की कितनी हो गई है?
हाँ जी। सब कुछ में बदलाव हो गया, रोड बन गया, कुछ और बन गया, विकास ना तो अच्छा चला, विकास भी अच्छा हो रहा।
जी नमस्कार जी, खड़े होइए।
हाँ जी।
क्या नाम है आपका?
येसु देवी जी, येसु देवी, श्री येसु देवी जी।
यशु देवी, उम्र चाहे कितनी भी हो लेकिन यशु देवी को देखिए कितनी सुंदर लग रही है। ये यहाँ का पहनावा है।
हमारा तो ऐसा है ना जी, जिस टाइम से 2011 से प्रोजेक्ट आया हमारे को बहुत बहुत सहयोग मिला, बहुत बहुत फसलें बीजी। अब हमने इनको बोला कि हमारे को कोदरा और कावनी और बाजरा चाहिए।
अच्छा, किसके साथ जुड़े आप?
ये न किसी बगान के पास साथ जो है।
आप बताइए, इतना मुस्कुरा क्यों रहे, खेती में ज्यादा फायदा है?
मैं बहुत फायदा, बहुत उससे लेकर हमारे को बहुत फायदा लिया, डंगरे को भी, आदमी को भी, सबको हमारे को बहुत बहुत फायदा मिला। हम बहुत खुश हैं सब। आज आप आए तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। चलिए भाई, आपके अधिकारी से ही पूछ लेते हैं, जो आपने मांगा है वो कब मिल जाएगा। जी सर नमस्कार जी।
नमस्कार, मैं डॉक्टर आर के राणा हूँ, कृषि विज्ञान केंद्र से बागवानी विशेषज्ञ हूँ। जैसा इन्होंने बताया कि ये जलवायु परिवर्तन पे जो यहाँ पर प्रोजेक्ट चला हुआ, निकरा प्रोजेक्ट पूरे भारतवर्ष में चला हुआ है। 121 कृषि विज्ञान केंद्र में ये चला हुआ है। तो हमारा भी ये जो गांव छोयल गदौरी है, ये इस निकरा प्रोजेक्ट के अंडर है। तो जो इन्होंने बात कही कि हमारे को मशीन चाहिए, बीज चाहिए, तो हम आ, जो है इसमें निकरा प्रोजेक्ट में ही ये भी एक जलवायु से संबंधित हुआ है कि मशीनरी का भी इसमें कस्टम हायरिंग सेंटर का प्रावधान है। एक हमने ऑलरेडी इनके गांव में दिया हुआ, क्योंकि गांव बहुत बड़ा है, ये पूरे लोग उसको यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं। तो ये इनकी डिमांड है कि भाई हमारे ग्रुप को जो है एक कुछ छोटी मोटी मशीनें जो दी जाए, ताकि जो लेबर में जो इनका लागत ज़्यादा लग रही है उसमें वो फ़ायदा ले सकें। तो आ, हाँ, जैसे इन्होंने कहा कि आप, आपने कहा कि कब कब तक देंगे। हाँ, हमारा जो इस साल का एक्शन प्लान बनता है उसकी अभी मीटिंग होगी, उसमें हम प्रपोज करेंगे कि अगर फंडिंग एजेंसी हमारे को अलाउ करती है, हम ज़रूर इनको ये सुविधा देंगे।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद। तालियां बजा दीजिए भाई, आपकी डिमांड है। आप आप खड़े होइए मैम। जी नमस्कार।
नमस्कार जी।
आप कृषि विज्ञान केंद्र के डायरेक्टर हैं, करता धरता है, और महिलाएं इतनी तारीफ आपकी पूरी टीम की कर रही है, मैंने आज तक नहीं सुना कि कोई नाम के साथ बात करे, क्योंकि लोग भूल जाते हैं। इसका मतलब आपका आना जाना काफ़ी होता होगा। दूसरा, मिलेट्स की बात कर रहे हैं, मुझे लगता है पहाड़ों में मिलेट्स होता है, लेकिन जो इन्होंने मांगा है वो क्या यहाँ पर नहीं होता है या उनको अच्छे बीज की ज़रूरत है?
इनको बीज की ज़रूरत है। इनके पास होता था, पर जैसे जैसे कमर्शियलाइज खेती, जैसे जैसे ये कमर्शियलाइज होगी तो ये ये जो पुराने अनाज थे या जो मोटे अनाज थे ये ख़त्म होते गए। तो इनको सीड की ज़रूरत है। ये जो मांग रही है वो सीड मांग रही है और कृषि विज्ञान केंद्र विभाग के साथ मिलकर कोशिश करेगा कि इनकी ये डिमांड पूरी कर दे। परंतु इनको जो मोटे अनाजों की जो इम्पोर्टेंस है, इनसे क्या कैसे खाने चाहिए, कि, किस तरह से खाने चाहिए, या इसके बाय प्रोडक्ट क्या क्या किस तरह से बनते हैं, उस पर इनको विशेष तौर से दो या तीन ट्रेनिंग इस गांव की, की महिलाओं को दी गई है।
अच्छा बैठिए, बहुत धन्यवाद जी।
ऐसा कुछ नहीं है।
तो चौपाल चर्चा आज कुल्लू से, और हमारी महिलाओं को देखिए किस तरक्की की बात कर रही हैं आप, समझिए धीरे धीरे समय के साथ बदलाव की बात करें। वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के बाद फौरन हाजिर होता है, आप कहीं मत जाइए।
कहां होगी बारिश, किस जगह पड़ेगी बर्फ, कहां रहेगा कोहरा, कैसा रहेगा तापमान, पर्यटन स्थलों पर क्या रहेगी मौसम की स्थिति, जानने के लिए देखिए मौसम खबर रोजाना शाम साढ़े सात बजे सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद बहुत स्वागत, तरक्की की तस्वीर हिमाचल प्रदेश से, और भी हमारी महिलाओं से जानते हैं। जी मैम नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार मैम, मेरा नाम उर्मिला जी।
अच्छा, उर्मिला जी के जीवन में आ, मैं स्वयं सहायता समूह की बात करूं, विज्ञान की बात करूं और समय की बात करूं, कितना बदलाव आ गया है?
विज्ञान की वजह से तो हमारे मतलब खेती में भी बहुत ज़्यादा बदलाव आया है, क्योंकि जब जब पहले हम इनसे नहीं जुड़े थे तो उस टाइम भी खेती जब हम करते थे तो उसमें वो फ़ायदा नहीं होता था, हम वहाँ कीड़ा लग जाता, हमारे को पता ही नहीं होता था कि फसल में भाई कौन सा हम स्प्रे करें। तो उसके बाद जब जब से इन्होंने हमारे को बताना शुरू किया है तो मतलब स्प्रे भी टाइमली हो जाता है, मतलब जानकारी भी मिल जाती है।
तो यहाँ पर कहते हैं कि प्राकृतिक खेती ज़्यादा होती है, ऑर्गेनिक आप करते हैं?
हाँ जी, प्राकृतिक हमारा गोबर अपना होता है, कैंचू वाली खाद वगैरह बनाते हैं, वही डालते हैं हम खेतों में।
अच्छा चलिए बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद जी। मैम आप खड़े हो जाइए।
नमस्कार जी प्रवीणा जी, अगर आपको कभी कोई जानकारी चाहिए होती है कि भाई आ, मुझे इस वक्त क्या लगाना चाहिए या मेरी मिट्टी ठीक है या नहीं है, मुझे कितनी खाद देना है, कितना पानी देना है, ये जानकारी कहाँ से मिलेगी?
मेरा नाम प्रवीणा। ये जानकारी के वी के में से पूछते हैं हम जी।
अच्छा, और कभी कोई फसल में समस्या आ गई, सबसे ज़्यादा कीट लग जाता है, कीड़ा लग जाता है, फंगस वगैरह लग जाते हैं, तो
हाँ जी। हाँ जी, तो हम डॉक्टर साहब को फ़ोन करते हैं कि भाई ऐसा ऐसा हो गया है यहाँ पे बीमारी, कीड़े वही लग गए हैं गोभी।
अच्छा, किसको फ़ोन करते हैं आप?
मतलब के वी के में फ़ोन करते हैं ना जी, वहाँ पर डॉक्टर साहब से पूछते हैं हम कि भाई ऐसा मतलब गोभी में कीड़ा लगा है, टमाटर में कीड़ा लगा है और मतलब टमाटर के पत्ते पीले हो रहे हैं, इसके लिए कौन सी स्प्रे करनी है, तो हाँ जी ये पूछते हैं हम।
अच्छा, तो फ़ोन के माध्यम से समाधान हो जाता है?
हाँ जी, वो नाम बता देते हैं जी।
हाँ हाँ।
हाँ जी।
दूसरा, अगर आपको कोई नई वैरायटी लगाना है, कोई नए बीज की ज़रूरत होती है, तो ये जानकारी भी केवीके से मिलती है?
हाँ जी, जो मतलब जिस समय में लग लगती है, जैसे अब तीन छः तीन तीन महीने बाद गोभी लगती है यहाँ पे, तो वो बीज किस टाइम गर्मी में कौन सा बीज लगता है, सर्दी में कौन सा बीज लगता है, उसके बारे में पूछते हैं जी।
जी। जलवायु परिवर्तन की समस्या अगर मैं देखूं, इसके साथ साथ आपकी निकरा की बात करें कि ये प्रोजेक्ट आने से बहुत बड़ा बदलाव हो गया है, आमदनी बढ़ी है?
हाँ जी,
बढ़ी है, पहले के मुकाबले ठीक हुई है?
हाँ जी, पहले तो हम कुछ नहीं ऐसे ही था, बहुत पहले तो सेब ही होते थे यहाँ पे, सेब, पलम, नाशपाती, अब अनार भी लगे होने, जापानी वगैरह सब कुछ।
हाँ।
हाँ जी।
तो आप जो लगाते हैं वो बाहर जाता है हिमाचल से या हिमाचल के अंदर?
यहाँ हिमाचल के अंदर, यहाँ सब्जी मंडी भुंतर में।
अच्छा, लोकल मार्केट में।
हाँ जी।
ठीक है, बैठ जाइए, बहुत धन्यवाद। आप खड़े होइए। क्या नाम है जी?
नमस्ते, विद्या देवी।
नमस्ते जी।
हाँ जी।
अच्छा, विद्या देवी जी। अच्छा विद्या देवी जी, एजुकेशन की बात करूं या पढ़ाई के लिए बच्चों के लिए ठीक है?
हाँ जी, ठीक।
स्कूल है यहाँ पे?
हाँ जी।
और बिजली आती है घर पे?
बिजली आती है घर में।
आती है।
आती है।
देखिए, किसान भाई के पास बिजली, सड़क, पानी होना चाहिए, तो ये तीनों चीजें हैं।
सब चीज़ है जी।
पानी भी आता है?
पानी भी आता है।
इतने ऊंचे पहाड़ों तक पानी पहुंच रहा है?
पहुँचते हैं बिजली के साथ है।
अच्छा, कोई समस्या यहाँ पर?
हाँ जी। समस्या तो अभी कुछ नहीं रही जी, पहले थी बड़ी बार बहुत नहीं है, अभी तो ठीक ही है, सब ठीक है।
हाँ, सब ठीक है, फिर याद कर लीजिए, कोई समस्या हो?
हाँ जी, क्या नहीं नहीं।
कोई समस्या नहीं। ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। आप खड़े होइए। नमस्कार जी, आपका क्या नाम है?
नमस्कार जी। सविता।
आप यहीं से हो?
हाँ जी।
जी। सविता जी, पढ़ाई कर रहे हैं, खेती बाड़ी कर रहे हैं या गृहस्थी संभाल रहे हैं, क्या करते हैं आप?
मैं गृहस्थी संभालती हूँ, मैं खड्डी का काम करती हूँ, स्टॉल वगैरह बनाती हूँ और घर का काम भी करती हूँ, खेत का काम भी करती हूँ।
हाँ हाँ। अच्छा, ये जो पट्टू वगैरह है, स्टोल, स्वेटर सब बनाती हैं?
स्वेटर वगैरह बना लेती, उतना तो बना लेती हूँ और स्टॉल वगैरह बनाती हूँ
तो ये आप घर के लिए या मार्केट भी जाता है?
मार्केट के लिए।
अच्छा, इनकम होती है इनसे?
हाँ जी। हाँ जी, यहीं पे और यहीं पे इंडस्ट्री लगी हुई है ना, इनके वहीं चली जाती हूँ मैं।
आपके हुनर की अगर हम बात करें, ये दिल्ली तक कभी पहुंचा है?
जी।
पहुंचा है?
बहुत ये सब जगह पहुंच गए, स्टॉल वगैरह तो यहाँ से बहुत बाहर भी निकल गई है।
ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। मैम सर आप खड़े होइए। नमस्कार।
नमस्कार मैम, मैं खूबराम ठाकुर जी।
जी, क्या करते हैं आप?
मैं खेती बाड़ी करता हूँ मैम अभी तो।
खेती बाड़ी घाटे का सौदा है कि अभी फायदा है?
नहीं, अभी तो काफ़ी फ़ायदा है। मैंने अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल की है छोटे से ही, क्योंकि शुरू से इनकम का सोर्स जो है गांव में जन्म के बर्थ की वजह से जो है मतलब शुरू से ही खेती की है।
हाँ हाँ।
यहाँ पे हमने शुरू में सिर्फ दो चीज़ का खेती होता था, सिर्फ धान और गेहूँ। उसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे विज्ञान आ गया, पहले विज्ञान का नॉलेज नहीं था। मैं तो मैडम जी का और डॉक्टर राणा जी इनका जो हमारी फैमिली के प्रति, हमारे समूह के प्रति, जो हमारी जो प्रवीणा जी थे, मेरे मिसेज थे, मतलब हमारे को भी इनकी वजह से काफ़ी सहारा मिला है। फिर इन्होंने हमारे को पावर टेलर वगैरह भी दिए, बैल नहीं है हमारे पास कुछ नहीं, फिर लोगों के ट्रैक्टर ला के खेती करनी पड़ती थी। फिर आ, आते हैं ऐसे कैंप कैंपिंग वगैरह करते हैं महीने में, हर दूसरे तीसरे मंथ में गांव वाले हैं जितने भी हमारा समूह है, दो समूह है, तो इनमें हम लोग जो है टर्न बाय टर्न करके जो है पावर टेलर को यूज़ करते हैं, उससे हमारे को बहुत फ़ायदा हुआ।
क्या बात है, मशीनरी आ गई है, जानकारी आ गई है, विज्ञान पहुंच गया है। अच्छा, आपने कहा कि क्लाइमेट चेंज एक ऐसी समस्या है जिस पर हम सबका किसी का जोर नहीं चलता। मौसम की अगर मैं आपदा की बात करूं तो धीरे धीरे जो पुरानी चीज़ें लुप्त हो गई तो उस जगह नया क्या आ गया?
देखिए मैम, जो पुरानी चीज़ें थी जो लुप्त हुई, जो आज की डेट में जो लेडीज़ इनको भी नॉलेज हो गया कि जो पोषक तत्व थे हमारे, जो क्लाइमेट की वजह से ख़त्म हो गया, जलवायु परिवर्तन की वजह से ख़त्म हो गया, तो हम लोग जो है अभी जितने भी कृषि विभाग के आते हैं तो हम लोग एक और एक्सपेरिमेंट उसके ऊपर करना चाहते हैं कि जो हमारे पोषक तत्व थे, जो हमारे बुजुर्गों बुजुर्ग बोलते थे उस टाइम कि भाई सौ साल या एक सौ दस साल, तो वो उन्हीं पोषक तत्वों की वजह से थे। हम लोग कृषि विभाग से मिलके जो इन महिलाओं का प्रयास है, उस प्रयास के हमने इन्होंने तभी बोला कि हमारे को जो पुराने पोषक तत्व थे और जो लुप्त हो चुके उनका बीज प्रोवाइड कीजिए। हम एक बार इस जलवायु से भी लड़के देखते हैं भला कि अगर वो जो पोषक तत्व थे उस टाइम वो दोबारा से मतलब हमारे को या हम लोग मतलब कामयाब करने की उसको कोशिश करेंगे।
क्या बात, बैठिए, बहुत अच्छा जानकारी आपने दी है। जी मैम। जी नमस्कार जी, क्या नाम है आपका?
नमस्कार, डॉक्टर पूजा, और मैं निकरा प्रोजेक्ट में केवीके में हूँ, एज अ वाई पी टू हूँ।
जी, तो क्या क्या देखती है आप, किस तरह से इन तक सुविधाएं पहुंचा रही है आप?
निकरा प्रोजेक्ट के अंतर्गत मैं कोशिश करती हूँ केवीके की तरफ से कि फार्मर्स की जो जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको कैसे आइडेंटिफाई करें और अपने साइंटिफिक फैकल्टी तक पहुंचाते हैं। और केवीके के थ्रू हम कोशिश करते हैं कि निकरा प्रोजेक्ट्स में जितने भी इंटरवेंशंस हैं वो फार्मर्स तक पहुंचाए और इनकी प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई करें।
जी अच्छा, ये 2011 की बात कर रहे हैं कि जब से ये आया है हमारे जीवन में बहुत बदलाव हो गया है।
यानी कि जो पुराने सेब वगैरह है, पुरानी जो फसलें थी वो ख़त्म हो चुकी हैं धीरे धीरे क्लाइमेट्स के साथ साथ, तो नया क्या दे दिया आपने इन लोगों को?
नया हमने नई वैरायटीज़ दी हैं, एप्पल की लो चिलिंग वैरायटीज़ है, क्लाइमेट को देख के तो इन्होंने अडेप्ट किया है उससे, और उसकी इनकी इनकम भी काफ़ी अच्छी हुई है।
अच्छा। अच्छा ठीक है, बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। जी हमारे साथ युवा भी है, उनसे भी पूछते हैं। क्या नाम है आपका?
अमर।
अमर। तो युवा खेतीबाड़ी में क्या कर रहा है? युवा पढ़ लिख कर नौकरी करे, अब खेतीबाड़ी में तो इतना फायदा होता नहीं है।
अ, मतलब ऐसा नहीं है कि खेती बाड़ी में फ़ायदा नहीं होता है, फ़ायदा होता है बहुत ज़्यादा। जैसे अगर पढ़ाई का भी देखें तो मतलब मेरी मम्मी जैसे खेती बाड़ी करती है तो उसके बेस पर ही उन्होंने मुझे मतलब पहले ग्रेजुएशन करवाया माइक्रोबायोलॉजी में, फिर अभी पोस्ट ग्रेजुएशन मेरी कंप्लीट हो गई है माइक्रोबायोलॉजी में, अभी मैं पीएचडी का सोच रहा हूँ माइक्रोबायोलॉजी में।
अच्छा,
तो मतलब ये सिर्फ मतलब सिर्फ पापा की वजह से नहीं हो पाया, क्योंकि पापा मेरे मतलब जवान हैं और मम्मा मेरी किसान है, तो मतलब ये दोनों के कॉम्बिनेशन की वजह से हो पाया कि दोनों ने साथ मिलकर मतलब ये चीज़ ऐसे फॉलो करी कि हाँ मेरे को वो वो अलाइनमेंट दे सके।
ये कह सकते हैं कि खेतीबाड़ी भी बिजनेस का रूप ले सकती है।
हाँ जी बिल्कुल। मम्मी अब, अब मम्मी इसका जीता जाता एग्जाम्पल है मेरा कि मतलब घर पे मम्मा अकेले होते हैं, मेरे पापा मतलब बाहर होते हैं, बट मम्मी मतलब इसी चीज़ से पूरा मतलब कमर्शियलाइज़ कर दिया इस चीज़ को कि इस चीज़ से भी हम आपको बहुत ज़्यादा आमदनी होती है और वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा इस चीज़ से हमारे को होता है।
अच्छा बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। क्या बात है, फादर देश की सेवा और माता खेतों में काम, ये सच है भैया, इन दोनों के बिना अधूरा है सब कुछ। सर आप खड़े हो जाइए। जी नमस्कार।
नमस्कार मैम, मेरा नाम डॉक्टर सुरेंद्र बंसल है। मैं कृषि विज्ञान केंद्र बजौरा में एज ए पशु वैज्ञानिक कार्यरत हूँ।
अच्छा, आपने पशु का अगर जिक्र कर ही दिया है तो यहाँ पे देख रही हूँ कि महिलाएं बहुत कुछ कर रही हैं, तो क्या पशु पालन भी यहाँ पर होता है?
मैम, जो यहाँ पे जो खेती का है वो इंटीग्रेटेड फार्मिंग प्रैक्टिसेस ज़्यादा फॉलो करते हैं लोग, तो पशु पालन और पशुओं का एक अहम हिस्सा है। तो खाद के लिए जैसे इन्होंने पशु रखे हुए हैं और घर में दूध और दही और बाकी चीज़ों के लिए भी लोगों ने पशु रखे हैं। और अगर आप लोगों से पूछेंगे तो हर घर में गाय और बकरियाँ लोगों ने पाली हुई हैं यहाँ पे।
जी, तो उनको कभी कोई बीमारी है, समस्या है तो समाधान आपके यहाँ से पहुँचता है?
हाँ जी, हाँ जी मैम, बिल्कुल। समय समय पर हमें फ़ोन आते रहते हैं लोगों के और हम यहाँ पे आके ट्रेनिंग भी ऑर्गेनाइज करते हैं और हेल्थ कैंप भी ऑर्गेनाइज करते हैं।
जी, कौन सी नस्ल है जो सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल है यहाँ की?
मैम, यहाँ पे जो रेगुलरली पाली जा रही हैं वो जर्सी क्रॉस है, जो पहाड़ी गाय और जर्सी का क्रॉस है वो यहाँ पे ज़्यादातर है। बट अब लोग नेचुरल फार्मिंग के तरफ स्विच कर रहे हैं, तो इन्होंने पहाड़ी गाय, रेड सिंधी और साहिवाल रखना शुरू किया हुआ है।
आप उनको ये भी जानकारी देते हैं कि पशुओं के लिए खान पान क्या होना चाहिए जिसमें दूध का उत्पादन ज़्यादा हो?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। हम यहाँ पे फीड बनाने के फॉर्मुलेशंस भी लोगों को देते हैं और आप घर के लेवल पे अगर घरेलू अपने बर्तन के लिए अगर लोगों ने फीड बनाना है, साइलेज मेकिंग है, हे एनरिचमेंट का, ये सारी चीज़ें इनको सिखाई जाती हैं केवी के द्वारा।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद जी। सर नमस्कार,
नमस्कार जी, मेरा नाम डॉक्टर रमेश है और मैं कीट वैज्ञानिक हूँ।
सवाल पूछूंगी, आपके इस कुल्लू जिले में, या मैं आपके केवीके की बात करूं, कितने गांव आपके अंडर आते हैं?
हाँ, गांव तो काफ़ी है, परंतु जो हमारे आसपास के कुछ 200-300 गांव मैं कह सकता हूँ।
और कितना स्टाफ है?
स्टाफ तो चार ही है।
और 200-300 गांव तक कैसे पहुंचता है?
हाँ, हमारा ऐसा कि महीने का शेड्यूल होता है कि इस गांव में इस महीने में इस इस एरिया को कवर करना है। ब्लॉक वाइज जाते हैं हम ना, तो इस दो तीन ब्लॉक हमारे ऐसे बहुत दूर दराज हैं, जैसे निरमंड है, अन्य और निरमंड है, वहाँ जाना थोड़ा मुश्किल है। तो वहाँ हम जो सर्दियों में तो बंद होता है, आजकल प्लानिंग करते हैं जब खुलता है रोड तो वहाँ जाते हैं, पूरी टीम जाती है हमारी, तो वहाँ की समस्या, वहाँ पे हम कैंप भी करते हैं, तीन चार दिन के लिए जाते हैं।
अच्छा ठीक है, एक सवाल और पूछूंगी, कुछ सवाल रहेंगे मेरे आपसे क्योंकि कृषि विज्ञान केंद्र से बात कर रही हूँ मैं। अच्छा, उनकी जो समस्याएं होती हैं जहाँ आप पहुँच नहीं पाते हैं, तो दूसरा आसान तरीका क्या है कि वहाँ तक आप समाधान पहुँचाएं?
जैसे आप बता रहे थे डिजिटल, सबसे बढ़िया माध्यम है डिजिटल।
अच्छा।
आजकल हमारा व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, किसान सारथी ऐप है, वो ऐप में अपना वो डाउनलोड करके या हमारे जो व्हाट्सएप ग्रुप है उसमें फ़ोटो खींच के वहाँ से फील्ड से फ़ोटो भेजते हैं और उसी का हम समाधान लिख के भेजते हैं, या डायरेक्ट भी यहाँ किसान हमें फ़ोन करते हैं।
अच्छा, बागवानी के साथ साथ अगर मैं पूछूं और क्या यहाँ पे मछली पालन, मुर्गी पालन, मधुमक्खी पालन, ऐसा भी कुछ होता है?
तो जी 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 हाँ, बागवानी तो होता है, कृषि भी होता है, और साथ साथ अब मधुमक्खी के आपने देखा होगा कि मधुमक्खियों का भी यहाँ पे 25 से तीस तीस किसान जो कमर्शियल वे में कर रहे हैं और काफ़ी अच्छा इन अपने कृषि के अलावा जो काफ़ी ज़्यादा इनकम ले रहे हैं।
तो यानी कहने का मतलब बहुफसलीय इंटीग्रेटेड फार्मिंग का है, मिश्रित खेती का है, सब कुछ यहाँ पर होता है।
सब जी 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 सर, सब।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद, जानकारी आपके पास बहुत है, रिपोर्ट कार्ड सिर्फ किसान ही दे सकता है। नमस्कार जी।
नमस्कार मैम, मेरा नाम
युवा किसानों से बात करना भी बनता है, हर काम महिलाएं संभाल रही तो युवा क्या करता है? क्या नाम है आपका?
मैम मेरा नाम सत्य प्रकाश है। मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ और साथ साथ में खेती भी कर रहा हूँ। जैसे आजकल लहसुन का काम चला हुआ है, अब लहसुन का काम जैसे ख़त्म होने वाला है कुछ दिनों में, फिर उसके बाद हमने टमाटर का शुरू कर देना। तो हमारा जैसे के वी के साथ जुड़ते हैं, टमाटर में कुछ टाइम बाद बीमारी लगती है तो उसके बारे में हम जानकारी लेते हैं, हम फ़ोन के थ्रू लेते हैं या ये जैसे फील्ड में आते तो दिखाते हैं, तो उसके बाद जैसे ये बता देते हैं हमारे को इसमें ये दिक्कत है, फिर उसके बारे में बताएंगे, वो सारा कुछ चलता है। इसके बाद जैसे स्टार्टिंग में हम जब छोटे थे तो देखते थे भी मक्की और गेहूं वगैरह यही हम लगाते थे। तो जब इनके साथ जुड़े, इन्होंने हमारे को बताया भी ये फसल यहाँ पे इस एरिया में ये फसल हो सकती है। जैसे कीनुआ है, आजकल हम देखते हैं कि उसका रेट बाज़ारों में काफ़ी महंगा बिक रहा है, पर हमारे गांव में उसकी खेती अब मैक्सिमम ख़त्म ही हो गई थी। तो हम उस चीज़ को भी अब आगे बढ़ रहे हैं। जैसे हमारे डिमांड की थी भी हमारे को उसका बीज चाहिए, उसके थ्रू हम काफ़ी ग्रोथ कर सकते हैं और हमारे को इनकम का सोर्स एक खेती बाड़ी से काफ़ी ज़्यादा।
क्या बात है, अब खेती बाड़ी लग ही नहीं रहा कि मैं किसानों से बात कर रही हूँ, मुझे लग रहा है कि मैं सब विज्ञान बन चुके हैं, यहाँ पर सारे एक्सपर्ट्स हैं, सबको इतनी जानकारी हो गई है। जी आपके पास भी मैं आऊंगी, क्या नाम है आपका?
गोदावरी जी।
अच्छा गोदावरी जी, ऊंचे पहाड़ों पर आपका घर है, समस्या भी होती होगी?
हाँ जी। होती है मैम, तो पहले तो बहुत ही ज़्यादा होती थी, अब तो हो गई बहुत ज़्यादा।
ऐसा अब क्या चमत्कार हो गया? हर कोई कह रहा है कि अब बिल्कुल समस्या नहीं है, तो ये चमत्कार कौन सा है?
मैम सबसे ज़्यादा तो पानी की समस्या होती थी यहाँ पे ना, अब तो आ गया हरे कृष्ण का पानी, वो चढ़ा दिया ऊपर को, तो हमारे को उसकी वजह से पानी भी मिल गया और खेतों में सब्जियाँ लगाने के लिए भी हो गया। तो ऐसा नहीं होना था ना, पानी की वजह से कुछ भी नहीं लगेगा यहाँ पे।
अच्छा, अब सब कुछ आ गया है,
हाँ जी हो गया अब तो।
कोई समस्या है अब?
समस्या तो बिल्कुल है नहीं, अभी चला हुआ है अभी तो ठीक।
अब सब ठीक है।
हाँ जी।
पढ़ाई के लिए भी है यहाँ पे सुविधा?
हाँ जी है।
मेडिकल सुविधा है?
हाँ जी।
मेडिकल है, डिस्पेंसरी वगैरह या हॉस्पिटल है?
डिस्पेंसरी है। हाँ नज़दीक ही है, पर इधर जाना पड़ता है, इधर ना पड़े।
अच्छा, नज़दीक है, नहीं जाना तो पड़ेगा।
हाँ जी देखो।
अच्छा, रास्ते बन गए घर के आगे,
हाँ जी बना हुआ है।
तो सब कुछ हो गया है, कुछ बचा है? क्योंकि देखिए पूरा हिंदुस्तान जब देखेगा तो ये कहेगा कि हिमाचल जाए कैसे इतने ऊंचे पहाड़ों पर, तो अब हर घर तक पहुंच सकते हैं गाड़ी लेके।
तो हाँ जी पहुंच चुके हैं अब तो, गाड़ियाँ से सारी घर में जा सकती है, मतलब घर घर के पास सड़कें पहुंच चुकी है।
अब किसानों ने कितनी तरक्की कर ली, हर घर गाड़ी, मुझ-, मुझे इतने ऊंचे ऊंचे बंगले दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब अमीर किसान हो गए,
हो गया है सब, जो आ रही है आमदनी तो हो रही है, मतलब खेतों में सब्जियाँ लग रही है।
आमदनी हो रही है।
हाँ जी हाँ जी।
चलिए बैठिए, बहुत धन्यवाद। अमीर किसानों की कहानी हिमाचल प्रदेश, और वाकई भाई अन्नदाता अमीर हो क्यों ना, क्योंकि ये अन्नदाता है, भारत का भरण पोषण करते हैं, पूरा हिंदुस्तान को चलाते हैं। और इन्होंने देखिए बुजुर्ग दादाजी ने कितने अच्छे डायलॉग के साथ कहा कि पहले तो जय जवान जय किसान होता था, अब बिना विज्ञान खेती नहीं हो सकती, इसलिए विज्ञान और अनुसंधान को जोड़ दिया है। और आज हम जो तरक्की कर रहे हैं वो देखने वाली तरक्की है, बिना विज्ञान खेती अधूरी है, ये हम भी आपसे कह रहे हैं, इसीलिए आपको विज्ञान के साथ जुड़ना होगा। लेकिन विज्ञान कितना तत्पर है ये जानने के लिए आज की चौपाल चर्चा में हमने देखा कि विज्ञान कंधे से कंधा मिलाकर इनका सहयोग कर रहा है। अगर ये कार्यक्रम आप टीवी पर नहीं देख पाए तो यूट्यूब के माध्यम से भी देख सकते हैं। मुझे दीजिए इजाजत हिमाचल प्रदेश से, नमस्कार।